नमस्कारम सद्गुरु जी, मेरा नाम आयुष्मान खुराना है और मैं राजनीतिक रूप से सजग व्यक्ति हूँ। राजनीतिक तौर पर भारत बहुत संवेदनशील दौर में है, क्योंकि ये एक अनेकवादी समाज है। यहाँ बहुत सी संस्कृतियाँ, धर्म, क्षेत्र, जातियाँ, रंग और वर्ग हैं। मैं मानता हूँ कि एक्सट्रीम राइट विंग और लेफ्ट विंग दोनों बहुत ही खतरनाक हैं और मेरा राजनीतिक रुख शायद बीच का है। तो आपके विचार से सही रुख क्या है?
आयुष्मान, जिसकी आयु लंबी होती है, एक जीवित लोकतंत्र का मतलब है कि आप कभी किसी तरह का रुख नहीं अपनाते। अगर आप एक जीवित लोकतंत्र चाहते हैं। अमेरिका में यह बहुत शक्तिशाली तरीके से हुआ। यह अमेरिका में दो अलग अलग धर्मों की तरह बन गया। आप डेमोक्रेट हैं या रिपब्लिकन हैं? नहीं, मेरे दादा रिपब्लिकन थे, मेरे पिता रिपब्लिकन थे, तो मैं भी रिपब्लिकन हूँ। यह पहले ही तय हो जाता है। तो एक जीवित लोकतंत्र में आपको कभी कोई रुख नहीं अपनाना चाहिए। ये बात हम लोग भूल चुके हैं। हमारा देश भी उसी दिशा में बढ़ रहा है। आप इनके साथ हैं या उनके साथ? मैंने अगले चुनाव के लिए अभी मन नहीं बनाया है। पहले मैं देखूँगा कि कौन कैसा प्रदर्शन करता है, कौन अधिक समझदारी दिखाता है। मैं राइट हूँ, लेफ्ट हूँ या सेंटर हूँ? नहीं। जैसे ही आप ये रुख अपनाते हैं, आप लोकतंत्र को नष्ट कर रहे हैं, क्योंकि आप वापस सामंतवाद की ओर बढ़ रहे हैं। इस कबीले का मतलब है कि हम सिर्फ इसे वोट देंगे, उस कबीले का मतलब है कि हम सिर्फ उसे वोट देंगे। आपने लोकतंत्र को खत्म कर दिया है, लोकतंत्र बचा ही नहीं। फिलहाल अमेरिका में मेरे ख्याल से सिर्फ चार से पाँच प्रतिशत लोग ही जीत या हार तय करते हैं, बाकी लोग पहले से तय कर चुके हैं। भारत में प्रतिशत शायद 10 से 12 प्रतिशत या ज्यादा से ज्यादा 15 प्रतिशत हो सकता है, मगर मेरे ख्याल से आने वाले चुनाव के बाद हमारे प्रतिशत भी अमेरिका की तरह हो जाएँगे, क्योंकि अब स्थिति इतनी बिगड़ रही है कि आपको या तो इधर रहना है या उधर। आप ये नहीं कह सकते कि आप कहीं नहीं हैं। मुझे फर्क नहीं पड़ता कि आपने किसे चुना है। महत्वपूर्ण ये है कि सत्ता बदलती है खून बहाए बिना। लोकतंत्र की यही बड़ी बात है। मगर जैसे जैसे आप कबीले वाली मानसिकता के हो जाते हैं, मैं इस कबीले का हूँ या उस कबीले का, आप फिर देश को वापस वहाँ ले जा रहे हैं जहाँ हर बार जब हम सत्ता बदलना चाहेंगे तो कबीलों का युद्ध होगा।
यही होगा।
So, Ayushman, you should not take any stance.
तो आयुष्मान, आपको कोई रुख नहीं अपनाना चाहिए। साढ़े चार साल के बाद आपको चार से छह महीने लेकर यह मूल्यांकन करना चाहिए कि क्या हुआ है। इन साढ़े चार सालों में जो कुछ भी हुआ है, क्या उन्हें एक और मौका देना सही होगा या नए लोगों को लाना बेहतर होगा? हर नागरिक को आखिरी तीन से छह महीनों में यह निर्णय करना चाहिए। समय आ गया है कि हम एक लोकतंत्र के तौर पर परिपक्व बने, कोई रुख अपनाने की ज़रूरत नहीं है।